हम डेली रोज़मर्रा में क्या होता है कि हम अपने आप को एक उस ढर्रे में हमने ढाला हुआ है कि हम सबको कॉपी करते हुए जा रहे हैं। जो जैसा करता है उसको देखकर हम भी वैसा करने लगते हैं। लेकिन मैं आपको अपना एक अनुभव शेयर करती हूँ कि मुझे जो बचपन से ना एकांत बहुत अच्छा लगता है और उस एकांत में रहने के फ़ायदे आपको बताती हूँ कि कैसे हम बहुत चीज़ों से दूर हो जाते हैं, मतलब नेगेटिव चीज़ों से हम दूर हो जाते हैं और हम सत्य से अपने आप को जोड़े रखते हैं। तो बीच-बीच में हमें एकांत में रहकर अपने आप से मनन चिंतन करना चाहिए, अपने से बातें करनी चाहिए। क्या आपको लगता है वर्तमान समय हमारे पास समय है अपने से बात करने का? नहीं। जैसे हम भूल गए हैं कि अपने से भी बात होती है। हाँ जी, अपने से भी बात होती है। अब आप इस आदत को अपनी दिनचर्या में ऐड कर लीजिए, फिर देखिए आपकी लाइफ में कैसे परिवर्तन होगा। मैं अपना अनुभव आपको बताती हूँ कि मेरे को एकांत कभी-कभी जैसे बहुत हम अपना बिजी हो जाते हैं ना, तो मन करता है एकांत में जाओ, शून्य में जाओ या प्रकृति से अटैच हो जाओ। जनरली हम ऐसा कुछ करते नहीं हैं क्योंकि हम अपनी लाइफ में बहुत बिजी हो चुके हैं। तो एक बार अब हम देखते हैं कि हम अपने माहौल से, अपने एटमॉस्फेयर से भी हम बहुत चीज़ें सीख सकते हैं। हमारे साथ, हमारे आसपास अच्छा हो रहा है तो हमारे आसपास कुछ बुरा भी हो रहा है, लेकिन हम अगर एकांत में होंगे तो सत्य भी हमारे आसपास ही है और असत्य भी हमारे आसपास है। अगर मन शांत है, एकांत में बैठे हो, चिंतन कर रहे हो, तो आप सत्य से, नेचर से जुड़ जाते हो। और नेचर से भी प्यार होना चाहिए। हम, हमारा शरीर भी प्रकृति के पांचों तत्वों से बना हुआ है। तो क्या हम अपने पांचों तत्वों को के बारे में सोचते हैं?
हर एक में गुण मौजूद है। हर चीज़ में गुण देखो, चाहे वो जानवर है, चाहे पक्षी है, चाहे नेचर के पांचों तत्व हैं, चाहे व्यक्ति विशेष है, हर चीज़ में विशेषता मौजूद है। ये सृष्टि का नियम है। ये सृष्टि का, सृष्टि में ये है कि हर एक में कुछ ना कुछ विशेष है। तो जब हम हम अपनी सोच बनाएंगे कि हमें कुछ देखना है तो उसमें सत्य ही देखना है, उसमें विशेषता ही देखनी है। ऐसे ही एक दिन मैं एकांत में, संडे का दिन था, तो सुबह सुबह मॉर्निंग वॉक पर भी ज़रूर जाना चाहिए। और अगर आप लॉन्ग वॉक पर जा सकते हो मॉर्निंग के समय, तो आप अपने मन की स्थिति देखेंगे कि आपके मन की स्थिति बहुत अच्छी होगी और आपके मन में जो विचार आएंगे उनकी क्वालिटीज़ भी बहुत अच्छी हो जाएगी। ऐसे ही संडे का दिन था, छुट्टी थी, तो मैं थोड़ा सा अकेले अकेले चलने का बहुत अच्छा लगता है। एकांत में अपने आप से बात करो, प्रकृति से या जो भी साइड सीन्स हैं उनको देखो, तो हम डेली दिनचर्या से डिटैच हो जाते हैं थोड़े समय के लिए और उस एकांत में, उस एकांत के सीन सीनरीज से अटैच हो जाते हैं। तो ऐसे ही मेरे घर के पास ही एक नदी है, सतलुज रिवर। तो उस समय रेनी सीज़न था, उसमें बहुत अच्छा फ्लो था। तो मैं चलते चलते मुझे लगा कि मैं आज नदी किनारे बैठ जाती हूँ। तो जब मैं वहाँ जाकर बैठ गई और अपनी ही नेचुरल सोच में चली गई, जब देखा पानी का फ्लो देखा तो लगा पानी, मतलब ऐसे लगा मुझे कि मैं पानी से थोड़ा अटैच हो गई हूँ। मुझे उसके बारे में सोचने का मन किया कि मैं सोचूं कि ये जल हमारा कितने काम का है। तो जब मैं उसकी विशेषताओं में अंदर एंटर करी कि इसमें क्या विशेषता है जल में, तो मुझे लगा कि हम रोज जल पीते हैं, दिनचर्या में यूज़ करते हैं, हमारी बॉडी में भी सेवेंटी परसेंट से ज़्यादा जल होता है और जल के बिना तो जीवन ही नहीं है। तो वहीं बैठे-बैठे मेरे मन में आइडिया आया कि जल में क्या-क्या विशेषताएं हैं, मैं ज़रा उनको देखूं। तो फिर मेरे को लगा कि जल कितना शांत होता है, मतलब कि शीतल होता है। जल का गुण क्या है? शीतलता।
वो सबको शीतलता देता है। सबको प्यास लगती है, सबको पानी चाहिए और एकदम कितना रिलैक्स मिलता है, क्योंकि जल का जो नेचुरल गुण है वो है शीतलता। वो किसी भी परिस्थिति में अपने इस गुण को छोड़ता नहीं है। अब आप देखो, जल बहता ही रहता है, चाहे वो पहाड़ों से नीचे गिरे, चाहे गंदे नाले में जाए, कैसे भी है, लेकिन जो उसका बेसिक गुण है शीतलता, वो सदा रहता है। तो शीतलता, तो क्या मैं इस गुण को अपने में धारण कर सकती हूँ? तो मेरी नेचर या मेरा मन या कैसा हो जाएगा? तो मैंने उससे इस शीतलता के गुण को अपने में ग्रहण किया कि इसका ये विशेषता है कि इसका जो गुण है वो है शीतलता। तो ये गुण मैंने उस जल से, उस बहती हुई नदी से, जल तत्व से इस गुण को अपने अंदर उस समय महसूस किया कि ये तो बहुत अच्छा है, मुझे भी ऐसा होना चाहिए, ये गुण मेरे अंदर भी होना चाहिए। तो ये विशेषता जल की मैंने अपने में धारण की जो मुझे अच्छी लगी। दूसरा, जल सदा बहता रहता है, वो कभी रुकता नहीं है, चाहे वो पहाड़ों से नीचे गिरे, चाहे वो चलता रहे एक राज्य से दूसरे राज्य में, चाहे पहाड़, कंकड़, नदी, नाले, चाहे पहाड़ भी आ जाएं, तो एक जल का गुण दूसरा क्या है कि वो हमेशा बहता रहता है। तो ये दूसरा गुण जो मैंने उससे धारण किया कि ऑलवेज कीप ऑन फ्लोइंग, सदा चलते रहो, रुकना नहीं है, ठहरना नहीं है। जब हम रुक जाते हैं तो हमारी लाइफ ही रुक जाती है, हमारी सोच रुक जाती है और हम प्रॉब्लम्स हमें आसपास घेर लेती हैं। इसलिए सदा चलते रहो, कैसी भी परेशानियां आए, जल के आगे, जल ऊपर से पहाड़ों से नीचे आता है, प्लेन में जाता है, नदी नाले पार करता है, कितनी रुकावटें जल के सामने आती हैं, लेकिन जल बहता ही रहता है और कहाँ जाके मिलता है? सागर में। तो जब वो चलता रहता है तभी सागर में मिलता है। आप देखिए, सोचिए थोड़ी गहराई से, जल चलता रहता है, बहता रहता है, रुकता नहीं है, तो अंत में सागर में विलीन हो जाता है, है ना। नदी बन बन के वो सागर में समा जाती है। तो हमारी जीवन यात्रा भी ऐसी है, तो हमें अपनी ज़िंदगी में कितनी भी परे, फिर इससे मैंने क्या शिक्षा ली कि हमारी ज़िंदगी में कितनी भी परेशानियां क्यों ना आए, हमें रुकना नहीं है, हमें ठहरना नहीं है, हमें घबराना नहीं है, चलते रहना है। कभी अच्छा आएगा तो कभी बुरा आएगा, कभी अच्छा आएगा तो बुरा आएगा, लेकिन ऐसा करते करते चलते चलते हम अपनी मंजिल पर पहुंच जाएंगे। तो ये गुण मैंने जल से ये गुण भी लिया और इस पर भी विचार किया बहुत देर तक। जब हम ऐसे विचारों में खोते हैं तो हम डे, डेली दिनचर्या से डिटैच हो जाते हैं और इस सत्य से हम अटैच हो जाते हैं। तो हम रिचार्ज भी होते हैं ऐसे, और हम प्रकृति से, सत्य से जुड़ जाते हैं। तो हमें बहुत मतलब अच्छा लगता है, हम चार्ज महसूस करते हैं, रिफ्रेश महसूस करते हैं। अच्छा, ये था सेकंड गुण जल का। अब तीसरा गुण, जल को जिस पॉट में डालेंगे, जिस बर्तन में डालेंगे, वो वही शेप ले लेता है। ग्लास में डाला तो ग्लास की शेप ले लिया, कटोरी में डाला कटोरी में डाल दिया, किसी और ड्रम में डाला उसका शेप ले लिया। तो ये गुण से हमने क्या सीखा कि जैसा समय, मोल्डिंग पावर, कि हम जैसी परिस्थिति है, जैसी सिचुएशन है, अपने आप को उसके अनुरूप ढाल लें, जिसको हम कहते हैं मोल्डिंग पावर, मोल्ड हो जाना। जो जिस परिस्थिति आए उसमें वैसे मोल्ड हो जाएगा तो वो सफलतापूर्वक बाहर निकल जाएगा या सफलता को प्राप्त करेगा। उसकी खुशी बनी रहेगी, उसकी हिम्मत बनी रहेगी। तो ये है मोल्डिंग पावर जो जल में हमने देखी, जो जल से हमने सीखी। और जल जीवन के लिए बहुत इम्पोर्टेंट है। हमारी लाइफ जल के बिना कुछ है ही नहीं। तो मोल्डिंग पावर ये वर्ड है, लेकिन आप अपनी प्रैक्टिकल लाइफ में इसको इम्प्लीमेंट करेंगे। कभी हमें घर में रहना होता है, कभी घर के फैमिली मेम्बर्स के साथ, कभी हम ऑफिस जाते हैं या कभी हम बाहर के संबंध संपर्क में आते हैं, तो हर एक प्रकार के व्यक्ति, परिस्थितियों से हमारा सामना होता है। सभी के संस्कार अलग होते हैं, सभी की नेचर अलग होती है। तो अगर हम उस अनुसार अपने को मोल्ड कर लें उस सिचुएशन में, तो हम सफलतापूर्वक बाहर निकल सकते हैं and the journey will carry on, carry on, carry on. तो ये था तीसरा गुण। चौथा गुण, वाटर ट्रांसपेरेंट होता है, कलरलेस होता है।
ये भी गुण अपनी लाइफ में हमें अडॉप्ट करना चाहिए। हमारा सोच हमारा ट्रांसपेरेंट होनी चाहिए। ट्रांसपेरेंट मतलब जो हम अंदर सोच रहे हैं वही हमें बाहर बोलना चाहिए, करना चाहिए। मतलब सोचना और करना समान होना चाहिए। जैसे वाटर ट्रांसपेरेंट होता है, एक बकेट में हमने पानी डाला तो ऊपर से हम नीचे सरफेस को देख लेते हैं, तो ट्रांसपेरेंसी है ना, और कलरलेस भी है। तो ये नेचर ट्रांसपेरेंट होने की होनी चाहिए, जिसको हम सच्चाई भी कहते हैं, सफाई भी कहते हैं। तो अगर हम ट्रांसपेरेंट रहेंगे तो हमें लाइफ में कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। अगर हम आर्टिफिशियल मीन्स यूज़ करते हैं कि कुछ अंदर कुछ सोच रहे हैं, बाहर कुछ कर रहे हैं, तो प्रॉब्लम्स आती हैं। लेकिन जैसे जल ट्रांसपेरेंट है, ऐसे ही हमें अपने को ट्रांसपेरेंट बनाना है, इनरेस्पेक्टिव ऑफ कि लोग कैसे हैं। मुझे ट्रांसपेरेंट रहना है, इसका बेनिफिट मुझे ही मिलेगा। ट्रांसपेरेंट रहना मतलब जो मैं सोच रही हूँ वही मुझे करना है, वही मुझे बोलना है। This is the transparency. तो ये जो गुण, चौथा गुण मैंने जल से अडॉप्ट किया। तो जल कहाँ मिलता है? सागर में। हम आत्माएं भी एक लंबी जर्नी पर हैं और हमें भी कहाँ समाना है? सागर में ही समाना है। तो जब हम, तो ये चारों गुण आप जल से ग्रहण करके अपनी लाइफ में अगर लेकर आएंगे तो अपनी लाइफ में परिवर्तन देखेंगे। शीतलता का गुण, चलते रहना है, सेकंड चलते रहना है, कीप ऑन फ्लोइंग। तीसरा ट्रांसपेरेंसी और मोल्डिंग पावर। ये चार पॉइंट्स जो मैंने जल से लिए वो अपनी लाइफ में अडॉप्ट करेंगे तो हम अपनी लाइफ को बहुत बेटर बना सकते हैं। तो एक जल तत्व से ही इतने गुणों को ले लिया। कब लिया? जब मैं ऑर्डिनरी लाइफ से, अपनी डेली लाइफ से डिटैच होकर मैं उससे अटैच हुई। तो एकांत में रहकर जब आप प्रकृति से अटैच हो जाते हैं तो हम अपने में नवीनता पाते हैं और उन गुणों को हम अडॉप्ट करेंगे तो हम काफ़ी कुछ नेचर से भी सीख सकते हैं, कनेक्ट हो सकते हैं। ओम शांति।